Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। अगर आपने प्रीवियस एपिसोड नहीं देखा तो आप देख सकते हो, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, तो आप डायरेक्ट वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो। जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, डोंगकोनी बोल रही थी कि कुछ इंसान ऐसे भी जो मॉन्स्टर कंसिडर किए जा सकते हैं हमारे प्लेनेट में, ऐसे दो पर्सन है जो फोर रिंग्स पहुंच चुके हैं। मैंने सुना कि वो होम प्लेनेट में स्ट्रॉन्गर है कुछ ज्यादा ही। ध्वनि सोच रहा होता है मैंने जैसे सोचा था, जो सेकंड राउंड है वो कुछ ज्यादा डिफिकल्ट होने वाला है। तो एपिसोड नंबर 38 की स्टार्टिंग होती है। फिर हमें बताया जाता है कि जो फाइनल रिजल्ट था टियानलो प्लेनेट का ट्रायआउट्स का वो आ गया है। लान की टीम द्वारा चैंपियन है, बिंग टियान लियांग की टीम सेकंड प्लेस पे है। शुशी की जो टीम थी वो टेंथ स्पॉट पे थी क्योंकि उसने काफी ज्यादा पॉइंट्स को अर्न किया था स्टार्टिंग में। पूरे एंटायर टियानलो अकेडमी में सिर्फ लान की टीम थी जो क्वालिफाइड थी नेक्स्ट राउंड के लिए। जो बाकी स्टूडेंट्स थे हाई टैलेंट यूथ क्लास के वो यहीं पे रुकेंगे, वो अलाउडेड होंगे पर तीन ग्रेड्स को स्किप करने के लिए, और टियानलो अकेडमी में वो स्टडी करेंगे इंटरमीडिएट soul masters बनने के लिए। जो सेकंड राउंड था टेस्ट का वो शर्क में होगा एक मंथ में। प्रोफेसर जी थे रिस्पॉन्सिबल लान की टीम को ट्वेंटी डेज के लिए ट्रेन करने के लिए। फिर हमें साउल वर्ल्ड ट्रेनिंग ग्राउंड का सीन दिखाया जाता है। प्रोफेसर जी बोलता है चलो स्टार्ट होते हैं। जो स्पेशल ट्रेनिंग है वो क्वाइट सिंपल है, तुम्हें बस कुछ सेकंड्स होल्ड ही करना है। वो तीनों डरे होते हैं और जॉनी बोलता है ठीक है। लुफेंग बोलता है क्या मतलब कुछ सेकंड्स होल्ड करना है, इसका मतलब क्या है? कॉनी सोच रहा होता है कि मुझे किसी तरह का डर महसूस हो रहा है। प्रोफेसर जी बोलते हैं कि ये एक मेथड होता है जिससे तुम अपने पोटेंशियल को स्टिमुलेट कर सकते हो प्रेशर के अगेंस्ट में फाइट करके, क्या तुम रेडी हो? क्वानली बोलते प्रोफेसर जी किस तरह के प्रेशर की तुम बात कर रहे हो? प्रोफेसर जी बोलते कि तुम्हें पता लगेगा। वो आगे की तरफ मूव कर रहा होता है और उसके चलने से प्रेशर इंक्रीज हो रहा होता है। जॉनी काफी ज्यादा हैरान होता है और आगे की तरफ देखता है, बोलता है कि जो स्काई है वो गिर रहा है, वेल प्रेशर गिर रहा होता है तो ऐसा बोल रहा होता है ये जो प्रेशर है तो कुछ ज्यादा पावरफुल है, ऐसा लग रहा है कि मेरी बॉडी तो सह नहीं पाएगी। ये है प्रोफेसर जी का प्रेशर। लुफेंग भी ऐसे दब रहा होता है और चिल्ला रहा होता है। क्वानली बोल रहा होता है कि मैं तो मर रहा हूँ। फिर प्रोफेसर जी अपने रिंग्स को एक्टिवेट करता है। जॉनी हैरान होता है आगे की तरफ, वो गिन रहा होता है थ्री फोर सिक्स सेवन, ये तो एट रिंग्स हैं। वेल उसने अपने एट रिंग्स को एक्टिवेट कर लिया होता है, पीछे एक डीमन टाइप अपेयर हो गया होता है। जॉनी बोलता है एट रिंग साउल मास्टर। क्वानली बोलता है क्या ये फिगर तो ये कैसा डरावना सा फिगर है। वेल वो फेयर नाइट मार्शल साउल होती है प्रोफेसर जी की। क्या ये प्रोफेसर जी की मार्शल साउल? ऐसे स्वानी दब रहा होता है। फिर उसकी बॉडी में रिएक्शन होता है, वो एक एनर्जी ब्रस्ट को रिलीज करता है और वो अपने हाथों को आगे की तरफ करता है और बोलता है कि अच्छा है मैं मूव कर सकता हूँ। वो क्वानली और ल्यू फैंग को भी पावर अप करता है प्रेशर से रेजिस्ट करने के लिए। फिर ऐसे ही लानजानियो की ब्लड पावर की वजह से एम्पावर होके वो रेजिस्ट कर पा रहे थे प्रेशर को। फिर जॉनी प्रोफेसर जी की तरफ देखता है, प्रोफेसर जी स्माइल कर रहा होता है। जॉनी सोचता है प्रोफेसर जी स्माइल कर रहा है। प्रोफेसर जी फिर अपनी साउल पावर को यूज करता है और ज्यादा और ज्यादा प्रेशर को इंक्रीज कर रहा होता है। वो उनकी तरफ देख रहा होता है। जॉनी काफी ज्यादा घबराया होता है। लुफेंग भी दब रहा होता है और क्वानली तो वेल उल्टी करने वाला होता है। वो फिर ऐसे दब जाते हैं और वेल मर जाते हैं वहाँ पे प्रेशर से ही। वो फिर ऐसे दोबारा ठीक हो गए होते हैं क्योंकि वो साउल वर्ल्ड में मर नहीं सकते। जॉनी सोच रहा था कि हम प्रोफेसर जी के प्रेशर से क्रश हो गए, ये तो कुछ ज्यादा डरावना है। क्वानली बोल रहा था अभी अभी क्या हुआ, क्या हम एक रोलर की तरह क्रश हो गए? प्रोफेसर जी बोलता दोबारा, मैं तो वार्म अप ही कर रहा था। क्वानली बोलता क्या दोबारा? लुफेंग बोलता क्या? वो ऐसे चला रहे होते क्या क्या करके। फिर ऐसे हमें स्पिरिट पगोडा का सीन दिखाया जाता है क्योंकि ट्वेंटी डेज की स्पेशल ट्रेनिंग के बाद लांसानी की टीम स्पिरिट पगोडा में आई थी।
मुचोंगटियान बोलते हैं कि ये स्पिरिट पगोडा है और जो स्पिरिट बूस्ट टेरेस है वो यहीं पे है। अकेडमी को कुछ ज्यादा पैसा पे करना पड़ा था तुम दोनों को भी प्लेस देने के लिए। अब तुम तीनों अपने स्टेटस को वेल एलिवेट कर सकते हो, अपनी पावर को बेस्ट यूज करना इस चांस को, ठीक है तुम। वेल जॉनी को मिला था मौका, पर बाकी जो इनका स्कूल था उन्होंने दोनों को प्रोवाइड किया बाकियों को। वह ऐसे आगे की तरफ जा रहे होते हैं, क्वानली एक चीज की तरफ देख रहा होता है वाओ, और बोल रहा होता है वाओ हम साउल्स को भी यहाँ पे बाय कर सकते हैं। वो जॉनी की तरफ देखता है, बोलता है जॉनी तुम क्या देख रहे हो। वो वेल एक पेंटिंग की तरफ देख रहा होता है, वहाँ पे dragon अटैक कर रहे होते हैं सिटी की तरफ। जॉनी बोलते हैं ये जो गोल्डन आइड ब्लैक dragon है ये soul Beast की आर्मी को कमांड कर रहा है। जॉनी ऐसे आगे की तरफ देख रहा होता है। मुचोंगटियान बोलता है कि ये soul Beast की वॉर हुई थी जो कि ट्वेंटी थाउजेंड साल पहले की बात है। स्पिरिट पगोडा ने बनाई हुई है पेंटिंग ताकि वो पीपल को रिमाइंड कर सके कि हमें soul Beast के साथ पीस में रहना है। पहले ब्लैक dragon शायद बीस्ट god है। जॉनी बोलते हैं हाँ चलो चलते हैं। मुचोंगटियान बोलते हैं कि आठ दिन है हमारे पास जब हम शर्क के लिए लीव करेंगे। मैं ये होप करता हूँ कि तुम सभी मतलब काफी लंबे टाइम तक रहोगे अंदर। तभी जॉनी को आवाज डालता है कोई, जॉनी जॉनी पीछे की तरफ देखता है, वो बिंग की टीम होती है, उनकी तरफ देख रहे होते हैं। जॉनी सोच रहे होते हैं तो बिंग टियानलिंग है और स्टूडेंट्स है साउर अकेडमी के, क्या ये मेरे से फाइट करने के लिए यहाँ पे आए हैं। बिंग बोलता है कि मैं तुमसे बात कर सकता हूँ, रिलैक्स हो जाओ, मैं तुमसे रिवेंज नहीं लूंगा। जॉनी बोलता है कि वेल रिवेंज की तो कोई चीज ही नहीं है, तुम भी नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाइड हो, हम सेकंड राउंड में मिल भी सकते हैं टेस्ट में अगर हम लकी होंगे, तुम क्या बोलना चाहते हो। बिंग गुस्सा होता सोच रहे होता ये इंसान, इसका जो इनोसेंट जैसा फेस है इससे मेरे को और ज्यादा गुस्सा चढ़ता है। पिछली बार इसने हमारा इतना ज्यादा खतरनाक सीन किया था हमारे साथ, मैं इसके फेस में पंच मारना चाहता हूँ सच्ची मुच्ची। वो फिर शांत हो जाता है और बोलता है मैं यहाँ पे बात करना चाहता हूँ कि तुम हमारे साथ हाथ क्यों नहीं मिलाते। जॉनी हैरान होता है, बोलता है क्या। पिंक बोलता है कि अगर सच्ची मुच्ची बात की जाए तो मेरे क्लासमेट्स और मैं कुछ ज्यादा गुस्सा है तुम्हारे ऊपर क्योंकि तुमने हमारे प्लान को फेल किया था, पर इसकी वजह से मैं देख सकता हूँ कि कितना बड़ा गैप है मेरे और तुम्हारे बीच में, तो चलो साथ में काम करते हैं। जॉनी बोलता है पर ऐसा लग ही नहीं रहा कि तुम मतलब कोई ऐसे हो जो कॉन्फिडेंस को लैक करता है। फिर वो बोलता है हाँ मुझे याद आया, तुम दूसरी टीम के लिए कर रहे हो ना ऐसा जो तुम्हारी अकेडमी की है। बिंग सोच रहा होता है ये बच्चा तो कुछ ज्यादा स्मार्ट है। बिंग बोलता है कि वेल किसी दूसरे पर्सन के लिए ऐसा कर रहा हूँ मैं, वो मेरी चाइल्डहुड फ्रेंड है, मेरी सिस्टर की तरह ही है एक, वो मेरे से कम स्ट्रॉन्ग है पर मैं होप करता हूँ कि हम दोनों साथ में शौक में जाएं। जॉनी बोलता है ठीक है पर मैं कैसे ट्रस्ट कर सकता हूँ तुम्हें। बिंग बोलता है सीरियस होके कि जो मेरे वर्ड्स हैं वो एक बॉन्ड की तरह अच्छे हैं। जॉनी अपने हाथ को आगे की तरफ करता है, वो हैंडशेक करते हैं। जॉनी बोलता है जॉनी बोलता है कि हमारा जो कोऑपरेशन है वो स्पीड बूस्ट टेरेस से स्टार्ट हो जाएगी। बिंग बोलता है ठीक है चलो चलते हैं। फिर ऐसे हमें रूम दिखाया जाता है स्पीड बूस्ट टेरेस का, वो भी एक तरह से सिमुलेशन वर्ल्ड ही होता है। उन्हें बताया जाता है कि जो पेन सेंसेशन है वो फिफ्टी परसेंट पे सेट है रियल वर्ल्ड की तरह, मतलब उससे फिफ्टी परसेंट पे। सभी को एक इमरजेंसी अलार्म दिया जाएगा एंटर करते ही। जब तुम डील नहीं कर पाओगे सिचुएशन से तो तुम उसको यूज करके बैटल फील्ड से बाहर निकल सकते हो। स्पिरिट पगोडा कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा कोई भी एक्सीडेंट होगा तो। फिर ऐसे वो बैठ जाता है अंदर। जॉनी सोच रहा था पेन सेंसेशन फिफ्टी परसेंट इंप्रेसिव है, मैं तो वेल एक्साइटेड हूँ क्या होगा आगे। फिर वो एंटर हो जाते हैं एक वर्ल्ड में। बिंग बोलता है कि हम यहाँ पे पहले भी हैं, जो Spirit Beast है वो प्रोग्राम से कंट्रोल नहीं है, वो असली की तरह एक तरह से डरावने हैं, हमें ध्यान देना पड़ेगा। जॉनी बोलता है कि जब बीस्ट को मारा जाएगा तो जो भी एरिया के आसपास होंगे वहां पे उन्हें एनर्जी मिलेगी और इसकी वजह से हमारे साउल रिंग्स और साउल बोन्स एलिवेट होंगी, है ना, ये तो ग्रेट है, पर कौन है कमांड में, तुम या मैं।
बिंग बोलता है तुम। वो फिर बोलता है कि ठीक है फैंग, तुम स्काउट करो, ऑब्जर्व करो सराउंडिंग को और बाकी सभी एडजस्ट करो अपने आप को, हम आगे की तरफ मूव करेंगे जब हम रेडी होंगे। लुफैंग बोलते हैं कि कोई भी साइंस नहीं है साउल बीस्ट के 300 मीटर की रेडियस में, जो नॉर्थ में ट्रीज है वो डेंसर और टोलर है, तो वहाँ पे साउल बीस्ट हो सकते हैं स्ट्रॉन्गर। जोनी बोलता है बिंग तुम यहाँ पे पहले आ सकते हो, तुम्हें क्या लगता है क्या करना चाहिए हमें? बिंग बोलता है अगर मैं होता तो मैं इनसाइड जाता, वेल अंदर। जोनी बोलता है ठीक है चलो अंदर नहीं जाते हैं थोड़ी देर के लिए। वेल उल्टा कर रहा है ये। स्वॉर्ड वाला मार्शल आर्टिस्ट होता है, वेल बच्चा होता है, वो बोलता है गुस्से से कि लान जोनी तुम ऑन पर्पस कर रहे हो ना, ये तुमने ऑन पर्पस पूछा ना बॉस से। जोनी बोलता है कि वेल मैं देखना चाहता हूँ कि मैं अच्छा हूँ कमांड करने के लिए कि नहीं। वो बहुत सा गुस्सा होता है, दूसरा उसे रोक रहा होता है। बिंग भी वेल कंफ्यूज ही होता है एक तरह से। वो बोलता है कि तुम बच्चों वाली हरकत कर रहे हो। क्वानली बोलता है बकवास करना बंद करो तुम स्वॉर्ड लंप। वो बोलता है क्या फैटी तुम मरना चाहते हो? बिंग बोलता है शांत हो जाओ, जैसे ही बोल रहा है वैसा करो, पर कौन सी फॉर्मेशन में। जॉनी उनकी तरफ देख रहा होता है चुपचाप, फिर बोलता है कि ली और मैं मिडल में होंगे, फैंग स्काउटिंग करेगा फ्रंट में, बिंग रियर पोजीशन में होगा, मिस्टर स्वॉर्ड फ्रंट पोजीशन में होगा, और जो सन मार्शल सोल वाला है वो उसे फॉलो करेगा। वो ऐसा बोलते है ठीक है। फिर जॉनी आगे की तरफ मूव कर रहा होता है, बिंग उसकी तरफ देख रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि किस तरह का टैलेंट है तुम्हारे पास, क्या शुशी नेक्स्ट राउंड में मूव कर पाएगी, मैं अपनी आंखों से देखना चाहता हूँ। वो फिर ऐसे मूव कर रहे होते हैं, कुछ ज्यादा ही हलचल हो रही होती है। लुफेंग बोलते ध्यान से फाइट करने के लिए तैयार हो जाओ, सिक्सटी फेयर ही पोर्क्यूपाइन आ रहे हैं, कुछ सौ साल के हैं और कुछ दस साल के भी हैं। स्वॉर्ड वाला बोलता है मैं हैंडल करता हूँ। वो अपनी स्वॉर्ड को निकाल लेता है। वो सोच रहा होता है कि मेरे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, उस फैटी ने मेरे को क्या बोला था, स्वॉर्ड लंप। वो आगे की तरफ अटैक करने के लिए जा रहा होता है। वो पोर्क्यूपाइन आ रहे होते हैं। वो हंसते हुए बोलता है कि स्टूपिड पिग, तुम्हें क्या लगता है तुमको ज़्यादा खतरनाक हो, तो मैं बताऊंगा कि रियल में खतरनाक कौन है। अपनी स्वॉर्ड को ऊपर की तरफ उठाता है और अपना अटैक यूज करता है, थर्ड साउल स्किल मो फोर्स। उसने वेल वो चार्ज अप करता है अटैक को, उससे टाइम लगता है उस अटैक को। तो दूसरा होता है उसका टीममेट, वो अपने फायरबॉल को क्रिएट करता है और बहुत ज़्यादा छोटे छोटे फायरबॉल्स को आगे की तरफ भेज रहा होता है और उन्हें मार रहा होता है। वो पोर्क्यूपाइन अपना अटैक यूज करता है। बिंग भी अपनी वेल थंडर का एक नेट टाइप क्रिएट करता है। पोर्क्यूपाइन की जितनी भी वो निडल्स टाइप होती हैं वो उस नेट में फंस जाती हैं और रुक जाती हैं। फिर वो जो होता है स्वॉर्ड वाला, वो अपना अटैक यूज करता है और उन सभी को मार देता है। सभी को ड्रीम पॉइंट्स मिलते हैं, जॉनी और क्वानली को भी। जॉनी सोच रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कुछ चेंजेस आए मेरी बॉडी में, ये गरम गरम सा लग रहा है मुझे, तो अच्छा ये टेरेस ऐसे एलिवेट होती है साउल रिंग्स। वो भी उस स्वॉर्ड वाले की तरफ देख रहा होता है, स्वॉर्ड वाला गुस्से से देख रहा होता है जॉनी की तरफ, जॉनी भी उसकी तरफ देखता है, वो और ज्यादा गुस्सा होता है। बिंग बोलता है ठीक है चलो मूव करते हैं, और बोल रहा था कि तुम कुछ ज्यादा यूजलेस हो, सारा हमें करना पड़ रहा है काम। क्वानली बोलता है क्या क्या बोला तुमने, ये किस तरह का तुम्हारा एटीट्यूड है। जॉनी बोलता है अगर ऐसी चीजें होने वाली हैं तो हम अपनी कोऑपरेशन को यहीं पे खत्म करते हैं अभी। बिंग बोलता है तुम्हारे कहने का क्या मतलब है। जॉनी बोलता है कि तुमने ये मेरी कमांड के ऊपर किया था जो भी किया था, तुम्हें सच्ची मुच्ची मेरी कमांड चाहिए भी। बिंग बोलता है कि वो साउल भी जरा भी स्ट्रॉन्ग नहीं थे तो हमने उनका ध्यान दे दिया, वेल उन्हें मार दिया, तो इसलिए हमने तुम्हारी कमांड फॉलो नहीं की। जॉनी बोलता है क्या तुम सोच रहे हो कि मैं अनरीजनेबल हूँ, है ना। सोड वाला बोलता है कि तुम हो। जॉनी बोलता है ठीक है मैं तुमसे क्वेश्चन पूछूंगा सेवरल, अगर ऐसी बात है तो। फर्स्ट ये है कि तुमने मेरे को कमांड करने के लिए बोला था पर तुमने मेरी परमिशन नहीं ली अटैक करने के लिए। सेकंड बात यह है कि तुमने मेरे इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं किया और एनिमीज के ऊपर अटैक कर दिया बिना मतलब के और अपनी एनर्जी को लॉस कर दिया, कुछ ज्यादा एनर्जी वेस्ट की तुमने। यूटियान कितनी ज्यादा एनर्जी तुम्हारे उस अटैक ने कंज्यूम की, अब कितनी ज्यादा कॉम्बैट पावर तुम्हारे पास बची हुई है। वो बोलते हैं कि एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट। जॉनी बोलते हैं अच्छा अगर हम छह बंदों ने साथ में फाइट की होती तो 90 परसेंट एनर्जी बची होती तुम्हारे पास। हम एक अनफेमिलियर डेंजरस प्लेस में हैं, पर अब हमें यहाँ से जल्दी से भागना पड़ेगा और किसी दूसरी प्लेस में जाना पड़ेगा जहाँ पे हम तुम्हारी एनर्जी को रिकवर करने दे सकते हैं। इसका मतलब कि तुम्हारे रेकलेस एक्शन ने पूरी टीम का टाइम वेस्ट किया है। लुफेंग सोच रहा होता है कि हाँ ये तो सही बोल रहा है, ऐसे टाइम ही वेस्ट हुआ है हमारा। अगर और यहाँ पे आ जाएंगे बीच तो मैं कॉन्सिक्वेंसेज को इमेजिन नहीं कर पा रहा हूँ। बिंग फिर शांत होकर बोलता है सॉरी हम गलत थे, अब से हम कम्प्लीटली तुम्हारे ऊपर ही रिलाई करेंगे। वो सोच रहा होता है कि मैं देखना चाहता हूँ कि हमारी टीम कितनी ज्यादा आगे जाएगी इसकी कमांड में। जॉनी बोलता ठीक है, अब तुम मेरी कमांड के अंडर काम करोगे, फॉर्मेशन में रहना, फैंग स्काउटिंग करते रहना, हम आगे की तरफ मूव करेंगे। चल तुम्हारे लिए प्लेस फाइंड करते रिकवर करने के लिए तुम्हारी सोल पावर को। उस स्वॉर्ड वाला बोलता है ठीक है। बिंग सोच रहा होता है मैं एडमिट कर सकता हूँ कि इंसान कुछ ज्यादा कंपोज्ड और शांत है। जॉनी सोच रहा होता है अगर हम ऑल आउट जाएंगे और इनके साथ काम करेंगे तो हम अपनी एबिलिटीज को नहीं बता देंगे इन्हें। शर्क का सेकंड राउंड इतना ज्यादा आसान नहीं होगा। और अगर हम ओवरऑल स्ट्रेंथ को कंसिडर करें इनकी भी तो हम वीकेस्ट टीम है, हमें स्ट्रॉन्ग अलाइज चाहिए, बस इन्हें हमारी टैक्टिक्स चाहिए। बिंग बोलता तो क्या हम लीव कर रहे हैं? जॉनी बोलता वेट करो, मेरे को लिटिल एक्सपेरिमेंट करना है। वो बोलते कि एक्चुअली मैं एक स्पोर्ट्स हॉल मास्टर हूँ। बिंग बोलता क्या स्पोर्ट? जॉनी बोलता है कि चलो ट्राई करते हैं, तुम्हें पता लग जाएगा जब मैं मतलब बोल क्या रहा हूँ, जब मैं लिन और यू को एम्पावर करूंगा तुम्हें पता लग जाएगा। बिंग बोलता है अच्छा। सोडा वाला बोलता है रुको मेरे को देखने दो कि तुम्हारा एम्पावर कैसे काम करता है। सो गाइज एपिसोड नंबर 38 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, फिर भी लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक।